दोस्तों नमस्कार, उम्मीद है आप सभी लोग ठीक होंगे क्योंकि ठंड से बचाना आप सबकी जिम्मेदारी है। वैसे अभी तक हम सभी लोग कुछ एजेंसियों पर निष्पक्ष खबरें दिखाने के लिए भरोसा करते थे, लोगों के सामने वो निष्पक्ष खबरें भी रखते थे, लेकिन शायद अब वो भी किसी के दबाव में काम करने लगे हैं। ऐसा सवाल हम इसलिए उठा रहे हैं क्योंकि खबर ही कुछ ऐसी सामने आई है जो आपको बताना जरूरी है, क्योंकि राजनीति में इस वक्त जो सबसे फेवरेट मुद्दा चल रहा है वो है हिंदू मुसलमान का। जहां पर भी ये एंगल नजर आए बस सारी की सारी एनर्जी लगा दो, लोगों तक नफरत पहुंचाने का काम धड़ल्ले से शुरू कर दिया जाता है। जहां पर ये एंगल नजर आ जाए तो फिर वहां पर जबरदस्ती अगर नहीं भी आए तो लोगों को गुमराह करने की जिम्मेदारी भी शायद अब इन्हीं एजेंसियों ने अपने कंधों पर उठा ली है। दरअसल एक खबर सामने आई है जिसमें एक शख्स ने कुछ मूर्तियों को तोड़ दिया और उसने मूर्तियों को इसलिए तोड़ा क्योंकि उसकी मन्नत दरअसल पूरी नहीं हुई। उसने अपनी एक मन्नत मांगी, उसने प्रार्थना करी जाकर के मंदिर में और कहा कि अगर मेरी नौकरी लग जाएगी तो मैं ऐसा ऐसा करूंगा। अमूमन सभी लोग करते हैं, आप भी करते हैं, हम भी करते हैं, कहीं ना कहीं जरूर जाते हैं। लेकिन उसकी मन्नत जब पूरी नहीं हुई तो वो गुस्से में आकर मंदिर में गया और वहां पर लगी मूर्तियों को तोड़ दिया, जिसके बाद उसे सीसीटीवी के आधार पर गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन यहाँ पर एक ट्विस्ट तब आ जाता है जब उसके नाम को सबके सामने लाया नहीं जाता है, बल्कि लोगों को भ्रमित करने के लिए दुआ शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, ताकि लोगों को ये लगे कि जिसने मूर्तियां तोड़ी है वो दरअसल धर्म विशेष से ताल्लुक रखता है। पर अफसोस की बात है कि ये कहानी ज्यादा देर तक टिक नहीं पाई और सीधा-सीधा भांडा फूट गया। मध्य प्रदेश की पूरी कहानी है ये, जहां से ये पूरा वीडियो सामने आया, वहां पे ये घटना हुई और उसके बाद मध्य प्रदेश में आप जानते हैं के बाद एक ऐसी घटनाएं होती रहती हैं जिसमें कहीं लव जिहाद का एंगल निकाला जाता है तो कहीं कोई दूसरा जिहाद निकाल दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर अब देखने वाली बात यह है कि एएनआई जो सबसे बड़ी न्यूज एजेंसी मानी जाती है और ये कहा जाता है कि ये बिना पक्षपात के खबरें चलाते हैं, लेकिन इनके एक ट्वीट की वजह से लोगों ने इन पर निशाना साधना शुरू कर दिया और लोगों ने कैसे इनको अपने निशाने पर लिया है, कैसे सोशल मीडिया पर इनको ट्रोल किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि कम से कम अगर आप नाम नहीं लेना चाहते हैं तो पूरी खबर तो बता सकते हैं आप कि वो मूर्तियां तोड़ने वाला शख्स मुस्लिम धर्म से ताल्लुक नहीं रखता था, बल्कि वो ध-, हिंदू धर्म का ही था। अब मूर्तियां किसी भी धर्म के शख्स ने तोड़ी हो, बिल्कुल गलत है। किसी की भी धार्मिक आस्थाओं को ठेस पहुंचाना किसी को भी अधिकार नहीं है इस चीज का। लेकिन इस खबर के सामने आने के बाद हिंदू संगठनों को एक मौका जरूर मिल गया था कि वो तांडव काटेंगे, वो एक धर्म विशेष को दोबारा से बदनाम करेंगे और उन्होंने जाकर के आनन फानन में शिकायत भी पुलिस प्रशासन से ही कर दी थी। लेकिन जब पुलिस ने पूरी पड़ताल की, पूरा माजरा समझा, तो इसमें शुभम कैथवास नाम का एक शख्स सामने आया, जिसको सीसीटीवी फुटेज के आधार पर गिरफ्तार कर लिया। और शुभम कैथवास का जो व्यक्ति है वो हमने आपको पहले ही बता दिया कि उसने मन्नत मांगी थी, लेकिन उसकी पूरी नहीं हुई। और ये पूरा मामला जो है वो इंदौर के चंदन नगर और छत्रीपुरा थाना क्षेत्र में स्थित मंदिरों में तोड़फोड़ से जुड़ा हुआ है। अब सोशल मीडिया पर एक नजर डाल लेते हैं और आपको दिखाते हैं कि कैसे एएनआई के एक ट्वीट के बाद दरअसल बवाल मच गया है। पहला जो ट्वीट है आपकी स्क्रीन पर, ये ट्वीट आप देखिए, ये एएनआई हिंदी न्यूज का ही ट्वीट है। इसमें लिखा गया है, इंदौर में दो मंदिरों में मूर्ति तोड़ने के आरोप में पुलिस ने एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है, जांच की जा रही है। आरोपी का कहना है कि वो दुआ करता था लेकिन उसकी सुनी नहीं गई, जिस वजह से उसने ऐसा किया। प्रशांत चौबे, अतिरिक्त डीसीपी इंदौर, ये इंदौर के डीसीपी हैं, इनका कहना है। और इन्होंने दुआ शब्द का इस्तेमाल किया और ठीक उसी तरीके का जो बयान है वो हालांकि एएनआई की तरफ से कोट किया गया है, क्योंकि बयान में छेड़छाड़ कोई भी नहीं कर सकता है। लेकिन यहाँ पर एएनआई को एक चीज जरूर मेंशन करनी चाहिए थी कि जिस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है उसका नाम क्या है और उसने किस वजह से इस पूरी घटना को अंजाम दिया है, लेकिन ये यहाँ पर नहीं दिखाया गया है। बस इसी चीज को लेकर के जो वरिष्ठ पत्रकार हैं, फैक्ट चेकर हैं, उन लोगों ने अब एएनआई को जो है बताना शुरू कर दिया है कि आपने आरोपी का नाम मेंशन क्यों नहीं किया है। मोहम्मद जुबैर की तरफ से ट्वीट किया गया, लिखा है, हेलो एएनआई, दुआ करने वाला आरोपी युवक जिसने इंदौर में दो मंदिरों में मूर्ति तोड़ने के आरोप में गिरफ्तार हुआ है, उसका नाम है शुभम कैथवास। सुबह ट्वीट में अपडेट कर देना। इस तरह का जो ट्वीट है वो जुबैर की तरफ से किया गया और कहा गया कि शायद आप इस चीज़ को मेंशन करना भूल गए होंगे, तो अब सुबह सुबह आप ट्वीट में मेंशन कर दीजिएगा। अली शान जाफरी की तरफ से भी ट्वीट किया गया है, लिखा है, don't mention the name of accused since he is a Hindu. अगर हिंदू आरोपी है तो उसका नाम मेंशन नहीं किया गया है। सबटली रिप्लेस पूजा विद दुआ, और पूजा को दुआ से रिप्लेस कर दिया गया। Let your audience think that he is a Muslim, ताकि आपकी जो ऑडियंस है, जो व्यूअर्स हैं, वो देख रहे हैं, वो ये समझें कि जिसने भी इस घटना को अंजाम दिया है वो मुस्लिम है। अगला जो ट्वीट है वो ट्वीट है एम एस के कासिम करके हैं, इन्होंने लिखा है कि मुसलमानों के प्रति इतनी नफरत है कि हिंदुओं के गुनाह भी मुसलमानों के सर बांधने के लिए प्रार्थना के बजाय दुआ लिख रहा है। एएनआई के ट्वीट को कोट करते हुए लिखा है। भारत हैं, लिखते हैं, ये दुआ करने वाला हिंदू कब से हो गया और अब्दुल तो नहीं है, सवाल इन्होंने भी यानी उठाया है। और राफी शेख हैं, लिखते हैं, एएनआई हिंदी न्यूज राइटर भी लाइक, आरोपी हिंदू है, नाम तो नहीं लिख सकते, काम करो प्रार्थना की जगह दुआ लिखो, लगेगा मुसलमान ने ही किया होगा, बड़े एएनआई हो यार तुम। ऐसे मजाकिया अंदाज में इन्होंने शेयर किया है और कहा है कि आरोपी हिंदू निकल आया है तो अब वो तो लिख नहीं सकते हैं, तो इसलिए लोगों को गुमराह करने के लिए आप प्रार्थना की जगह दुआ लिख दीजिए। आसिफ रियाज ने लिखते हैं, एएनआई ने शुभम कैथवास का नाम नहीं लिखा जिसने मूर्ति इसलिए तोड़ दी थी क्योंकि उसकी प्रार्थना नहीं सुनी जा रही थी। अगला जो ट्वीट खुर्शीद अंसारी का है, लिखते हैं, मोदी के भांड एएनआई की नफरती मानसिकता और कमीनापंथी देखिए। आरएसएस मोदी के नफरती एजेंडे पर मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाने के लिए दुआ शब्द का प्रयोग करके भ्रम तो फैला दिया, लेकिन आरोपी शुभम का नाम छिपा लिया गया। अब यहाँ पर ऐसी कौन सी मजबूरी आ गई थी एएनआई के सामने जो इन्होंने इस तरह से किया, आरोपी का नाम नहीं उजागर किया। वाकई सोचने वाली बात है। पॉलिटिकल हैं, इन्होंने लिखा है कि कोई चौबे जी को बताओ मध्य प्रदेश में मेडिकल की पढ़ाई भी हिंदी में होने लगी है और ये उर्दू के शब्द उपयोग कर रहे हैं, प्रार्थना की जगह पर दुआ लिख रहे हैं, आखिर ऐसा क्यों, क्यों कर रहे हैं आप ऐसा? असरार हैं, लिखते हैं, ये दंगाई चैनल जानबूझकर पहले तो हिंदू आरोपी का नाम छुपाता है, फिर प्रार्थना की जगह दुआ शब्द का प्रयोग करता है। साफ है कि यह अप्रत्यक्ष रूप से झूठा संदेश देना चाहता है कि लोग समझे आरोपी कोई मुस्लिम हो सकता है, गलीज लोग हैं ये सब। अगला जो ट्वीट है गुलाम सरवर का है, लिखते हैं, एएनआई हिंदी का गोदीगिरी देखो, नाम तो लिख नहीं सकता, दूसरे में भी वो दुआ करता था। गैर मुस्लिम लोग कब से दुआ करने लगे तो वो पूजा करते हैं, गैर मुस्लिम का नाम लिखने में फटती है इनकी। इस तरह का इन्होंने सीधा सीधा एएनआई को गोदी मीडिया से जोड़ दिया है। सागिर आलम है, लिखते हैं, एएनआई ये हिंदू कब से दुआ करने लगा, सच में हिंदू खतरे में है, दुआ नहीं प्रार्थना लिखो। सभी ने यही एडवाइस दी है और कहा है कि आप हिंदी शब्द का इस्तेमाल करना क्यों छोड़ रहे हैं। मोहम्मद शरीफ हैं, लिखते हैं, गोदी मीडिया ने मूर्तियों में तोड़फोड़ करने वाले का नाम नहीं लिखा, पूजा करने वाले को दुआ करने वाला लिख रहा है गोदी मीडिया। अगला जो ट्वीट है वो ट्वीट है एमडीएडी कुरैशी एलजीपी पार्टी के हैं, लिखते हैं, हेलो एएनआई, दुआ करने वाला आरोपी युवक जिसने इंदौर में दो मूर्तियों में मंदिरों में मूर्ति तोड़ने के आरोप में गिरफ्तार हुआ है, उसका नाम है शुभम कैथवास। आप सुबह सुबह ट्वीट को अपडेट कर दीजिएगा। एक्स भक्त लिखते हैं, हेलो एएनआई, दुआ करने वाला आरोपी युवक जिसने इंदौर में दो मंदिरों में मूर्ति तोड़ने के आरोप में गिरफ्तार हुआ, हुआ है, उसका नाम है शुभम कैथवास। एएनआई योगी वाला, इंदौर पुलिस, ये बताएं कि हिंदू युवक प्रार्थना करने के बजाय दुआ क्यों करने लगा, क्या ये दुआ जिहाद तो नहीं? सुधीर चौधरी को भी टैग करते हुए उनसे भी सवाल पूछा गया है और कहा गया है कि जब मध्य प्रदेश में हिंदी को इतना ज्यादा आगे बढ़ाया जा रहा है तो पुलिस अफसर की जगह, वैसे तो नॉर्मली किसी भी पूजा पाठ को आप प्रार्थना बोल सकते हैं, लेकिन ये स्पेशली यहाँ पर दुआ शब्द का इस्तेमाल आखिर क्यों किया गया और ठीक उसी तरीके से आगे भी फॉरवर्ड कर दिया गया, उसमें भी क्लियरिफाई नहीं किया गया कि जो दुआ की जा रही थी दरअसल वो हिंदू शख्स की तरफ से की जा रही थी। फिलहाल इस तरीके से किसी भी घटना को हम बढ़ावा नहीं दे सकते हैं और ना ही हमें देना है, क्योंकि इस तरह से घटनाएं आज की एक मंदिर में हुई हैं, कल मस्जिद में होंगी, फिर चर्च में होंगी और अमूमन ऐसी घटनाएं सामने आ भी रही हैं। कहीं पर चर्च तोड़ा जा रहा है, कहीं पर मूर्तियां तोड़ी जा रही हैं, कहीं मज़ार को हटाने की बातें हो रही हैं। तो ऐसे में एक गलत फहमी जो है वो लोगों के बीच में और ज़्यादा नफरत फैलाने का जो काम है वो कर सकती है। इसलिए आप सबको ऐसी जो भ्रम फैलाने वाली खबरें हैं उनसे बचना चाहिए जो आपको गुमराह करें। जब तक आपको पूरी खबर की सच्चाई पता ना चल जाए तब तक आप उस खबर पर भरोसा बिल्कुल मत करिएगा। इस पूरी रिपोर्ट को लेकर और इस तरीके से आरोपी के नाम को छिपाने पर आप क्या सोचते हैं, कमेंट सेक्शन में हमसे साझा जरूर करिएगा। बाकी अपडेट के लिए आपको बने रहना है Nation 360 के साथ, ताकि सारी अपडेट आप तक पहुंच सके। जय हिंद।